दिल्ली के कथित शराब घोटाले की वजह से सुर्खियों में बने Arvind Kejriwal और उनके खासम खास नेता Sanjay Singh के खिलाफ चल रहे आपराधिक मानहानि केस में कोर्ट से बहुत बड़ी खबर है। दरअसल जब से Arvind Kejriwal और उनकी पार्टी के कुछ नेताओं ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की डिग्री पर सवाल खड़े किए थे, तभी से यह आपराधिक केस उनके गले की फांस बने हुए हैं। केजरीवाल की ओर से लाख सफाई पेश की गई, लेकिन यूनिवर्सिटी से माफी मांगने को तैयार नहीं। अब इस केस में कोर्ट में क्या कुछ सुनवाई हुई है, इस रिपोर्ट में हम विस्तार से जानेंगे। और इसके अलावा कंगना रनौत के खिलाफ में चल रहे मानहानि के केस में भी कोर्ट से बहुत बड़ा फैसला आया है। आपको याद दिला दें कि कंगना रनौत के खिलाफ जावेद अख्तर ने मानहानि का मुकदमा दायर किया हुआ है। उस दौरान कई राज्यों में अलग-अलग जगहों पर कंगना रनावत के खिलाफ में केस दर्ज किए गए थे। इन दोनों ही मामलों का इस रिपोर्ट में हम राजनीतिक विश्लेषण करेंगे, लेकिन उससे पहले आपसे विनम्र निवेदन है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर करें। देखते रहिए मुद्दा गरम है। Gujarat High Court ने शुक्रवार को दिल्ली के मुख्यमंत्री Arvind Kejriwal और उनकी पार्टी के सांसद Sanjay Singh दोनों द्वारा सत्र न्यायालय के फैसले को चुनौती देने वाली याचिकाओं पर अब अपना आदेश सुरक्षित रख लिया है, जिसने गुजरात विश्वविद्यालय द्वारा उनके खिलाफ दायर मानहानि मामले में दोनों के खिलाफ जारी समन को बरकरार रखा था। एकल न्यायाधीश न्यायमूर्ति हसमुख सुथार ने वरिष्ठ अधिवक्ताओं क्रमशः Arvind Kejriwal और गुजरात विश्वविद्यालय का प्रतिनिधित्व कर रहे वरिष्ठ अधिवक्ता निरुपम नानावटी की दलीलें सुनने के बाद में अपना फैसला सुरक्षित रख लिया। Arvind Kejriwal और उनके बेहद ही खास नेता Sanjay Singh के खिलाफ में मानहानि की शिकायत Gujarat University ने दायर करवाई थी, जिसमें गंभीर आरोप लगाए गए थे कि दोनों नेताओं ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की डिग्री का खुलासा नहीं करने पर उसके खिलाफ में आपत्तिजनक और अपमानजनक टिप्पणी की थी। Arvind Kejriwal और Sanjay Singh की ओर से पेश जॉन ने दलील दी कि यूनिवर्सिटी आरोपी के खिलाफ मानहानि की शिकायत दर्ज नहीं कर सकता, क्योंकि मानहानिकारक बयान किसी और के खिलाफ जो है दिया गया था। जॉन ने तर्क दिया था कि बयान यूनिवर्सिटी के खिलाफ नहीं और मानहानिकारक भी नहीं है, ये किसी और के खिलाफ में है। यानी कि उनका सीधे तौर पर इशारा था कि Arvind Kejriwal और Sanjay Singh ने जो स्टेटमेंट दिया है वो PM Modi को लेकर के दिया है, ना कि यूनिवर्सिटी को लेकर के। उन्होंने कहा कि बयानों में यह नहीं बताया गया कि विश्वविद्यालय ने जाली या फिर डुप्लीकेट डिग्री दी है। लक्षित दर्शक कोई और है, मैं सही गलत नैतिक अनैतिक बयान में नहीं पढ़ रहा हूं क्योंकि ये कानूनी कार्रवाई है। जॉन ने सीधे तौर पर यह हाईलाइट किया कि आरोपी ने कहीं भी नहीं कहा कि विश्वविद्यालय ने फर्जी डिग्री हासिल जो है करके दी है। उन्होंने कहा कि यूनिवर्सिटी के खिलाफ में केस कोई मानहानिकारक आरोप नहीं लगाया गया है। मेरे दोनों मुवक्किलों ने यह नहीं कहा कि विश्वविद्यालय ने फर्जी डिग्री हासिल की है, संदर्भ विश्वविद्यालय नहीं है। दोनों लोगों ने कहीं पर भी यह रेखांकित नहीं किया कि यूनिवर्सिटी की ओर से फर्जी डिग्री दी गई है या फिर नहीं दी गई है। विश्वविद्यालय को बदनाम करने का कोई भी इरादा नहीं था। उन्होंने कहा कि यूनिवर्सिटी द्वारा की गई शिकायत को सादा पढ़ने पर भी धारा चार सौ निन्यानवे यानी कि मानहानि और 500 मानहानि की सजा को न्यायोचित ठहराने वाला कोई भी आरोप नहीं बनता है। डिफेमेशन का मामला तब सामने आया था दोस्तों जब Gujarat High Court ने मार्च 2023 में फैसला सुनाया था कि प्रधानमंत्री कार्यालय यानी कि पीएमओ को सूचना के अधिकार के अधिनियम यानी कि आरटीआई अधिनियम के तहत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की डिग्री और ग्रेजुएशन की डिग्री प्रमाण पत्र जो है सीधे तौर पर सबूत मांगे गए थे कि उनकी डिग्री कहां है। एकल न्यायाधीश न्यायमूर्ति बीरेन वैष्णव ने मुख्य सूचना आयोग यानी कि सीआईसी के उस आदेश को सीधे तौर पर रद्द कर दिया था जिसमें प्रधानमंत्री ऑफिस के जन सूचना अधिकारी यानी कि पीआईओ और गुजरात विश्वविद्यालय और दिल्ली विश्वविद्यालय के जन सूचना अधिकारियों को मोदी की ग्रेजुएशन की डिग्री और ट्वेल्थ पास की डिग्री को दरअसल विवरण देने का निर्देश दिया गया था। गौरतलब है कि हाईकोर्ट ने Arvind Kejriwal पर भी पच्चीस हजार रुपए का जुर्माना लगाया था। दिसंबर 2023 में Arvind Kejriwal ने हाईकोर्ट की खंडपीठ के समक्ष एकल न्यायाधीश के फैसले को चुनौती देते हुए यह अपील दायर की है। यह अपील अभी भी हाईकोर्ट के समक्ष लंबित है। इस बीच गुजरात विश्वविद्यालय ने मानहानि की शिकायत दर्ज करवाते हुए गंभीर आरोप लगाया कि दोनों नेताओं ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की डिग्री का खुलासा नहीं करने पर उसके खिलाफ में अपमानजनक बयान दिया है, जिससे यूनिवर्सिटी की छवि को ठेस पहुंची है, लिहाजा उनके खिलाफ में मुकदमा दर्ज करवाया जाता है। मानहानि के इस मामले मामले में एक मजिस्ट्रेट ने उन्हें पिछले साल अप्रैल के महीने में मुकदमा का सामना करने के लिए बुलाया था, जिसे सत्र अदालत ने बरकरार रखा था। हाईकोर्ट ने पिछले साल अगस्त में इन कार्यवाहियों पर अंतरिम रोक लगाने से सीधे तौर पर इंकार कर दिया था, जिसे हाईकोर्ट ने भी बरकरार रखा था। अब रुक कर लेते हैं अगली बड़ी खबर का। bombay high court ने अभिनेत्री कंगना रनौत की उस याचिका को सिरे से खारिज कर दिया है, जिसमें गीतकार जावेद अख्तर की ओर से साल 2020 में उनके खिलाफ में दायर आपराधिक मानहानि के मामले पर रोक लगाने की गुहार लगाई गई थी और इस मामले को बाद में उनके खिलाफ दायर क्रॉस जो है शिकायत के साथ में जोड़ने की प्रार्थना की गई थी। न्यायमूर्ति प्रकाश नाइक ने आदेश पारित किया और कहा कि कार्यवाही को रोका या फिर क्लब नहीं किया जा सकता है, क्योंकि उन दोनों ही मामलों को वो एक साथ क्लब करने की गुहार लगा रही थी कोर्ट से, लेकिन उसे अब कोर्ट ने ठुकरा दिया है, क्योंकि कंगना ने कभी यह तर्क नहीं दिया कि मामले क्रॉस केस के थे और इसके बावजूद जावेद अख्तर की शिकायत पहले से दर्ज की गई थी। उन्होंने कहा कि इस स्तर पर याचिका में मांगी गई राहत नहीं दी जा सकती है। इससे पहले याचिकाकर्ता यानी कि कंगना रनौत की ओर से कभी यह तर्क नहीं दिया गया कि दोनों मामले क्रॉस केस हैं, जबकि जावेद अख्तर की ओर से कंगना रनौत के खिलाफ में दायर मानहानि का मामला अंधेरी में मजिस्ट्रेट के सामने चल रहा है। गीतकार जावेद अख्तर के खिलाफ में कंगना रनौत की शिकायत पर सत्र न्यायालय ने रोक लगा दी थी। अपनी रिट याचिका में अभिनेत्री ने कहा कि दोनों मामलों की उत्पत्ति साल 2016 की एक बैठक के दौरान हुई थी, इसलिए उन पर एक साथ मुकदमा चलाया जाना चाहिए, ना कि अलग-अलग। हालांकि जावेद अख्तर ने कंगना रनौत की याचिका का कड़ा विरोध करते हुए इसे मानहानि मामले में देरी करने का एक और गंभीर प्रयास बताया। उन्होंने बताया कि कंगना रनौत ने विभिन्न अदालतों के समक्ष नौ अलग-अलग कानूनी चुनौतियां या फिर याचिकाएं दायर की थी, जिनमें से सभी को कोर्ट की तरफ से खारिज कर दिया गया था। इन बर्खास्तगी के बाद उन्होंने झूठे, मनगढ़ंत और मनगढ़ंत आरोपों वाली एक जवाबी शिकायत भी दर्ज करवाई थी। आपको बता दें कि 3 नवंबर को जावेद अख्तर ने मजिस्ट्रेट के समक्ष एक शिकायत दर्ज करवाई थी, जिसमें आरोप लगाया गया था कि कंगना रनौत ने 19 जुलाई 2020 को एक इंटरव्यू के दौरान अभिनेता सुशांत सिंह राजपूत की मौत में उनका नाम खींच करके उनकी बेदाग प्रतिष्ठा को बदनाम करने और नुकसान पहुंचाने की एक हिमाकत की थी। इसलिए उन्होंने अपनी छवि को बचाते हुए कंगना रनौत के खिलाफ में डिफेमेशन सूट फाइल किया है। एक्ट्रेस मामले में भारतीय दंड संहिता की धारा 499 और 500 के तहत मुकदमे का सामना कर रही हैं। साल 2021 में कंगना रनौत ने उसी मुंबई अदालत में जावेद अख्तर के खिलाफ जवाबी शिकायत दर्ज करके जवाबी हमला किया, जिसमें साल 2016 की घटना के आधार पर आईपीसी की धारा 506 और 509 के तहत आपराधिक धमकी और विनम्रता का अपमान करने का आरोप लगाया गया था। साल 2016 की बैठक के दौरान कंगना रनौत ने आरोप लगाया कि जावेद अख्तर ने सह कलाकार से माफी मांगने की मांग करते हुए उन्हें आपराधिक रूप से धमकाया था। मुंबई कोर्ट ने कंगना रनौत की शिकायत पर संज्ञान लिया और जावेद अख्तर को समन जारी किया गया। उन्होंने इस आदेश को सत्र न्यायालय में चुनौती दी थी, जिसने उनकी पुनर्निरीक्षण याचिका के निपटारे तक कंगना रनौत की शिकायत के खिलाफ कार्रवाई पर पूरे तौर पर रोक लगा दी थी। इस बीच अभिनेत्री के खिलाफ अख्तर का मानहानि का मामला अभी भी मुंबई मजिस्ट्रेट अदालत में चल रहा है। तो इन दोनों ही प्रकरणों को लेकर के कोर्ट से बड़ा अपडेट था जो कि मैंने आपके साथ में साझा किया। अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साइड बने बेल आइकन को भी जरूर प्रेस करें, ताकि जैसे ही मैं कोई नई रिपोर्ट लेकर के आऊं, कोई नया नया वीडियो रिलीज करूं तो इसकी जानकारी सबसे पहले आपको मिले।